हेलो कैडेट्स, कैसे हो आप लोग? चलो फिर से नया क्वेश्चन लेकर के आ गया हूं आप लोगों के सामने। ये दिखने में बहुत सिंपल दिख रहा है, ये है भी बहुत सिंपल, लेकिन I think ये डाउट आप लोगों को इसलिए आया होगा क्योंकि इसके ऑप्शंस गलत दिए हुए थे। ओके, अगर आप इसको कैलकुलेटर में भी करोगे तो आपका एक भी ऑप्शन मैच नहीं होगा। जो आपने किसी बच्चे ने फोटो भेजी थी इसकी क्वेश्चंस की, तो उसमें जो ऑप्शंस है वो मैच नहीं हो रहे, इसलिए आपको डिफिकल्ट लगा होगा। अगर आपका आंसर इलेवन बाई हंड्रेड आ रहा है तो वो बिल्कुल करेक्ट है। चलो जल्दी से इसको सॉल्व कर लेते हैं, लेकिन इसको सॉल्व करने से पहले मैं अगर आपको बता दूं कि अगर आपके पास भी कोई अच्छे डाउट हैं और आप चाहते हो कि मैं उसका वीडियो सॉल्यूशन बनाऊं, तो आप वो डाउट हमको भेज सकते हैं WhatsApp ग्रुप पे, जिसकी लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ठीक है क्या? चलो, और हाँ, ये जितने भी डाउट्स हैं, ये सारे के सारे डाउट्स you know जो लोग aissee की तैयारी कर रहे हैं साल भर से, उनके डाउट्स हैं, तो ऑब्वियसली थोड़े अच्छे होंगे, यस इंपॉर्टेंट होंगे। तो इन सारी डाउट क्लियरिंग सीरीज की जो प्लेलिस्ट है उसको जरूर चेकआउट करें, इन सारे वीडियोस को जरूर देखें। हाँ, अगर आपको आता है, आपका किया हुआ है तो आप उसको स्किप कर दें, बट एक बार सारे के सारे वीडियोस को चेकआउट जरूर करें। वो प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी चैनल पर। ठीक है, चलो इसको जल्दी से सॉल्व करते हैं। अब भैया इसको करें क्या, ये तो फ्रैक्शन एंड डेसिमल फ्रैक्शन का क्वेश्चन है भैया। इसमें क्या करते हैं, सारे डेसिमल हटा देते हैं। डेसिमल हटाने के लिए क्या करना पड़ता है, जितने नंबर के आगे से डेसिमल हटाए उतने जीरो से डिवाइड करना पड़ता है, वन और उतने जीरो से डिवाइड करना पड़ता है। चलो भैया जल्दी से कर देते हैं। तो पॉइंट टू टू को मैं लिख सकता हूँ ट्वेंटी टू बाई हंड्रेड, फिर ट्वेंटी टू को लिख सकता हूँ, पॉइंट ट्वेंटी टू को लिख सकता हूँ twenty two by hundred minus eleven by hundred into eleven by hundred upon divided by thirty three by hundred. Yes, हर में से दो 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 नंबर के आगे से डेसिमल हटा दिया तो दो दो जीरो दो दो जीरो नीचे मैंने लगा दिए। अब देखो क्या मैं 22 को और छोटा करते हैं, कैलकुलेशन और छोटा, 22 को 11 इंटू टू लिख सकता हूँ, 11 टू ज़ा 22 होता है ना भैया, 11 टू ज़ा 22। तो देखो अगर मैं इन इन दोनों में से कॉमन निकालूं, इन दोनों में से अगर मैं कॉमन निकालूं तो देखो 11 into eleven by hundred into hundred common आ जाएगा। यहां से भी अपन ने क्या निकाल लिया, एक इलेवन, यहां से एक इलेवन और दोनों सौ सौ निकाल लिए, तो यहाँ इलेवन निकाल लिया तो कितना बचा टू, यहाँ यहाँ इलेवन निकाल लिया तो कितना बचा टू, तो टू टू जा फोर, यहाँ पर कितना बच गया फोर, माइनस यहां से तो ये पूरे को निकाल लिया तो यहाँ पर क्या बच गया वन, ठीक है, अपॉन टोटल कितना है थर्टी थ्री बाई हंड्रेड, तो फोर माइनस वन कितना हो जाएगा, फोर माइनस वन थ्री। तो देखो ये क्या लिखा हुआ है आपका, eleven into eleven upon one hundred into one hundred into three और divided by thirty three by hundred. तो ये divided by thirty three by hundred है, इसको मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो ये रेसिप्रोकल हो जाएगा, कर देते हैं भैया, ठीक है, तो इंटू कर देते हैं, इंटू हंड्रेड बाई थर्टी थ्री, सौ ने सौ को बेरहमी से मार डाला, थ्री वन जा थ्री, इलेवन जा इलेवन, इलेवन को मार डाला, आंसर आया eleven by hundred, zero point one one is the answer. आप कैलकुलेटर से भी निकालेंगे तो इसका आंसर पॉइंट वन वन आएगा, बट जिसने भी ये फोटो भेजी थी, I don't know आपने कौन से बुक से भेजी थी, वहां पर ऑप्शन वन टू थ्री फोर दिए थे भैया, वो पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है क्या। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा पॉइंट वन वन। डन।
मैंने और shresth sir ने मिलकर के आपके लिए पूरा aissee के लिए पूरा फुल प्रूफ वीडियोस लेक्चर्स बनाए हैं, जिसमें आपके अप्रोक्सीमेटली 200 के आसपास वीडियोस हैं, ठीक है। 50 आवर्स के आसपास की आपकी पूरी Video Lectures हैं, जिसमें अलग-अलग फोल्डर में मैथ्स, जीके, जीएस, इंटेलिजेंट टेस्ट और लैंग्वेज इंग्लिश के पूरे लेक्चर्स, क्लास नोट्स, ठीक है, मॉड्यूल, मॉड्यूल डिस्कशन सब कुछ है। और ये आपका मोर देन सफिशिएंट है aissee को क्रैक करने के लिए। तो इसके बहुत सारे फ्री वीडियोस ऐप में है, तो ऐप डाउनलोड करें सबसे पहले, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। ऐप डाउनलोड करने के बाद आप स्टोर सेक्शन में जाइए, स्टोर सेक्शन में आपको aissee का कोर्स दिखेगा। जब आप इसको क्लिक करोगे तो आपको पूरी डिटेल्स दिखाई देंगी, सारी की सारी डिटेल्स, उस कोर्स की डिटेल्स और फ्री वीडियोज होंगे, फ्री डाटा होगा, फ्री स्टडी मटेरियल होगा, उन सबको चेकआउट करो। अगर अच्छा लगता है, आपको लगता है कि ये कोर्स आपकी लाइफ में कुछ वैल्यू ऐड कर रहा है, तो आप इस कोर्स के लिए रजिस्टर कर सकते हैं इस लिंक पर क्लिक करके, ठीक है क्या। चलो आज के लिए इतना ही, आपसे फिर मिलूंगा अगली क्लास में अगले डाउट के साथ या अलग, अगले कोई किसी कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, देखते रहो sourabh sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।